कर रहा ही से लिए कोई भी काम जोटा और बड़ा नहीं होता है तो इसी की ताया मैं यहां पर बैठे वे गार्जिनों एवं बच्छों के जो भी माता पिता आये वे उसे रिक्ष्ट कर रही हूं कि आप अपने बच्छों को उच्छाइद कीजिए और उन्हें आगे बढ़न लेकिनगे वालड़ा है कि रहे होता है तो कि किसी और शेद्र में होता है तो अब सबसे बड़ी कम्ई है कि वह अपनी काभियत को समझें और उस अपने च्छों के अपना लक्षे कर डया करके कठीन परिस्त्रम कठीन लगन के साथ में आड़े आगे बढ़ेगा तब ही और और यहीं हमारे यहां इस चेतर की कमी है बच्चों की, कि बच्चे पेल्ट कर लेते हैं अच्छी बढ़ाई, लेकिन पेल्ट करने के बाद में वो अपनी बढ़ाई भू जाते हैं, इसके बीचे सबसे बड़ा कारण है कि एक तो उनके परिवार वाले धान नहीं लेते हैं, और दूसरा वो खुद बच्चा लापरवा हो जाता है, क्यों हो जाता है क्योंकि वो बच्चा सोड़ यह सोचता है कि अब प्रेल्ट हो गई बस हमने पढ़ाई कर ली, इसका कारण यह नहीं कि प्रेल्ट होगी तो आपकी बड़ाई हो गई, अपना लक्षे अभी तक पूरा नहीं हुआ है, जब तक लक्षे पूरा नहीं हुआ है, तो सामी विवेका नंजी कहता है कि उठो जागो और लक्षे की प्राक्ती तक रुको मत, जब तक हमारा लक्षे प्राक्त नहीं होगा, तब तक आप भूखिये मत, ना अब अपने भूत काल को देखो कि कल मैंने क्या किया था और ना भूशे की जिस्ता करो कि आने वाले समय में मुझे क्या करना है, बस अभी वर्तमान की इस्तदी में देखो कि अभी मुझे क्या करना है, अपने पिता का नाम कैसे रोसन करना है, अपने समाज में काम कैसे करना है, और इसी उज्यश्यों को लेकर जब आप चलोगे, तब ही आप इस गाउं का, इस देश का विकास कर पाओगे, और जब एक गाउं का विकास हो जाएगा, तो ओल्डेडी इस सहर का विकास, इस विकाने सहर, इस राजस्तान, इस वारत का भी विकास हो जाएगा, क्योंकि एक छोटी से पदलती गाउं से ही सुरू होती है, एक छोटा सा बच्चा जो अपना हुनूर है, वो गाउं से ही इकल के सुरुऑ होता है और गाउवाले बच्छे आप सोचे हूं इद रही कि कमों होते हैं कभी ऑले है अब ही गाउवाले कम जॉर है अब्सक् внे जो भी पढ़ यह चोड़ाइक के इंदर सोcor ॑तिस・ यह इस हूर अगर इस बच्चे में और आप में उस्पे की फरक होता है वो धान लगा के पढ़ता है और अप धान लगा के नहीं पढ़ते हो और यही से इन सारे बच्चों से रिकरस्ट करती हूं कि आप भी अपने स्कूल का नाम रोसन कीजिए और आने वाले समय में अपना एक इस्तान क प्रण कीजिए दुन्यवाद